हेलो, हम लोग रेवोल्यूशन इन नाइन्टीज़ ट्वेंटीज़ के बारे में बात कर रहे थे कि 1920 के दशक में कौन से इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशन हुए हैं। उनके बारे में तीन चार वीडियोस हम लोग ने बनाया है। काकोरी कांड के बारे में, उसके बाद में लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस और असेंबली में जो पूरा का पूरा एपिसोड होता है बॉम्ब का, ट्रायल भगत सिंह का। उसके बाद सबसे एक इंपॉर्टेंट जो इवेंट होता है वो होता है अप्रैल 1930 में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट घटना है भारतीय इतिहास की, जिसको जो ऑर्गेनाइज कराया जाता है मास स्केल पर, ठीक है। ये इंडिविजुअल नहीं होता है, ये ग्रुप एक्शन होता है, मास स्केल पर होता है, ग्रुप एक्शन होता है, लगभग जिसमें पैंसठ revolutionary इन्वॉल्व होते हैं और इन सबके लीडर होते हैं मास्टर दा। मास्टर दा, मास्टर दा कौन होते हैं? क्योंकि मास्टर दा होते हैं भाई साहब बंगाल के। मास्टर दा को कहा जाता है Surya Sen. तो Surya Sen बहुत ही बड़े क्रांतिकारी हैं बंगाल के। बंगाल में शायद अभिषेक बच्चन की कोई मूवी भी इन, इनके ऊपर बनी हुई है। तो मास्टर दा के बारे में अभी हम लोग बात करने वाले हैं। इतिहास में इस घटना को कहा जाता है चिटगोंग रॉबरी के बारे में, ठीक है। चिटगोंग आर्म्ड आर्म रॉबरी, ठीक है। तो जो आर्म आर्मरी की रेड होती है, ठीक है, वहाँ पर आर्मरी को सीज करना होता है, वहाँ पे हमला करना होता है। चिटगोंग आप देखोगे तो इस समय में बांग्लादेश के अंदर आता है, उस समय में अनडिवाइडेड इंडिया में ये भारत का पार्ट होता था। तो वहाँ पे जो आर्मरी में रेड डालना होता है, किस लिए? क्योंकि हमें रेवोल्यूशन करना है। रेवोल्यूशन के लिए क्या चाहिए? हमें गोली बंदूक चाहिए। और अगर हमें गोली बंदूक चाहिए तो मेक श्योर कि कोई कम्युनिकेशन ना हो, ठीक है, कम्युनिकेशन ना हो ताकि जो चिटगोंग में ब्रिटिश के ऑफिशियल हैं वो अन्य फोर्स को वहाँ पर ना बुला पाए। इसलिए जो पैंसठ revolutionary थे उन्होंने एक ऐसा सेटअप बनाया जिसमें ये श्योर किया गया कि जितने भी कम्युनिकेशन लाइंस हैं, ठीक है, चाहे वो रेलवे लाइंस हो, चाहे वो टेलीग्राम हो, ठीक है, टेलीग्राम की जितने भी आ, उस समय स्टेशंस हुआ करते थे उनको डिसरप्ट करना, रेलवे लाइन को उखाड़ के फेंक दे देना, और टेलीफोन भी स्टार्टिंग डेज में हुआ करता था। तो इन सबको पूरी तरह से क्या करना था, डिसकनेक्ट कर देना है ताकि हम आर्मरी भी कर लें, हमारी रेड भी हो जाए, हम वहाँ पर अपना तिरंगा झंडा भी लहरा दें और ब्रिटिश की फोर्स वहाँ पर ना आ पाए। तो ये था चिटगोंग आर्म्ड में जो रेड पड़ती है under the leadership of master Da. Master Da के इम्पॉर्टेंट, चूँकि बुक में दिया गया है तो आपको ध्यान में रखना चाहिए। इनके साथ जो इम्पॉर्टेंट नेम और एसोसिएट होता है वो अनंत सिंह होते हैं। दूसरा एक इम्पॉर्टेंट नेम आता है वो आता है गणेश घोष करके, बिपिन चंद्रा में भी दिया गया है।
एंड then तीसरा नेम है वो है लोकेनाथ बाबा का, ठीक है। लोकेनाथ बॉल या लोकेनाथ बाबा या लोकेनाथ दास करके आ, ये नेम भी आता है, तो आप ये ध्यान में रखेंगे। ये तीन नाम अनंत सिंह, गणेश घोष, लोकेनाथ, ये कभी आ, आप, आपसे पूछा जाए तो। लेकिन ये जो पूरी की पूरा एपिसोड है ये सबसे इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें पहली बार आप देखते हो मास स्केल पर महिलाओं का कंट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलता है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट नेम है, ये नेम कई बार पूछे जाते हैं और ये हमें ध्यान में रहने चाहिए, वो है प्रीतिलता वाद्देदार, ठीक है, वादेदर या वादेदर जैसे भी आप करना चाहो, प्रीतिलता। इन्होंने who died conduct conducting a raid, ये रेड कर रही थी लिटरली, मतलब ये गई थी Master Da के अंदर कर वहाँ पे रेड करने आर्मरी में। और कल्पना दत्त का नाम आता है जिनको अरेस्ट कर दिया गया था and tried with Surya Sen and given life sentence, इनको जीवन भर की जो है सजा दी गई थी कल्पना दत्त को। उसके बाद में शांति घोष एंड सुनीति चौधरी, बहुत इंपॉर्टेंट नेम है ये। ये स्कूल की लड़कियां होती हैं of who shot dead district magistrate, जिसने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दिसंबर 1931 में जो है गोली मार दी थी। एक्चुअली ये जो पूरा फेज होता है ना 1930 से लेकर के 1934 तक, आ, इस दौरान जो आ, जितने डिसाइपल होते हैं, जितने revolutionary होते हैं Master Da के, Surya Sen के, वो अलग-अलग जगह पर क्या करते हैं, revolutionary एक्टिविटीज़ करते हैं। फरवरी 1933 में क्या होता है, Master Da को गिरफ्तार कर लिया जाता है और जनवरी 1934 में उन्हें फांसी दे दी जाती है। लेकिन इस दौरान भी जितने उनके क्रांतिकारी साथी होते हैं, चाहे वो महिला या पुरुष हो, सभी लोग बंगाल में छुटपुट घटनाओं को अंजाम देते रहते हैं। और उसी में अगला नाम आता है बीना दास का, who fired, उन्होंने गवर्नर को ही मार दिया अपनी डिग्री लेते समय, ठीक है। तो देखो बस लोगों को एक मौका मिलता था ये दिखाने के लिए कि हम किस कॉज के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है, इंपीरियलिज्म के खिलाफ, कॉलोनिज्म के खिलाफ और ऑपरेशन के खिलाफ जो ये मूवमेंट चल रहा था, this was a I mean monumental events in Indian history जिसको कवर कर रहे थे हम लोग। तो ये था अबाउट Surya Sen का और Master Da के अंदर जो भी प्लानिंग हुई थी इन Chittagong Armoury raid.